सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपके साथ बनारसी साड़ी को एक लेहंगे पे drape करके दिखाऊंगी। तो ये मेरा एक लहंगा है, लेहंगे में जो फ्लेयर है वो अच्छा होना चाहिए और मैंने साड़ी के साथ का ही ब्लाउज़ पहन लिया है। और साड़ी का जो लेहंगे का सॉरी जो नाड़ा है उसको अंदर की साइड कर लेना है आपको, और लेहंगे को बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं बांधना क्योंकि हम इसके ऊपर साड़ी drape करेंगे। तो सबसे पहले एक इस तरह से प्लेट बना लेनी है, नीचे तक इसको सेट कर देना है। सेट करने के बाद साइड से हमें इसको टक करना स्टार्ट कर देना है। फिर दूसरी प्लेट इस तरीके से बनानी है, नीचे तक उसको सेट करते जाना है और इस तरह से थोड़ा मतलब थ्री से टू से थ्री इंच की दूरी पर उसको drape कर देना है अंदर की साइड टक करके। और फिर इसी तरह से मैंने एक और प्लेट बना ली है। और फिर बनाते हुए थोड़ा हल्का हल्का जो लहंगा है उसको फिर आप साइड में करते जाना गोलाई के लिए, क्योंकि पूरे में इसी तरीके से हो पाएगा। और मैं थोड़ा थोड़ा एक एक लेयर ले रही हूँ और उसे कर रही हूँ drape और पीछे की साइड लहंगे को करती जा रही हूँ। तो इस तरीके से जब सिक्स से सेवन एट आपकी जब साड़ी की लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है बन जाए तो फिर आपको जो बचा हुआ साड़ी का पल्ला है उसे पीछे की साइड से लाना है। लाने के बाद फिर अब मैं इसकी छोटी छोटी मतलब जितना बॉर्डर है उसके अकॉर्डिंग ही छोटी छोटी इसकी जो है प्लेटें बना रही हूँ। और बनाने के बाद साथ के साथ ही आपको इस तरह झटकते हुए जाना है ताकि वो सेट हो जाएं। और मेरी ये साड़ी काफ़ी अच्छी है तो बड़ी जल्दी से इसकी प्लेटें सेट हो जाती हैं। तो मैंने फिर एक बार थोड़ा सा एक बार ऊपर से पकड़ के और नीचे से इस तरह से सेट करी हैं। फिर थोड़ा और नीचे की साइड हाथ से ही आपको कर लेनी है। करने के बाद अब इनको आपको पीछे की साइड ले जाना है, थोड़ा सा फैब्रिक साइड में छोड़ देना है लूज़, और उसको हम बाद में सेट करेंगे। तो नीचे से जो बॉर्डर है उसको भी मैंने सही से सेट कर लिया है, पीछे ले गई हूँ और एक जो है साड़ी पिन से सेट उसको टक कर दिया है। और फिर जो बॉर्डर था उसको इस तरह से पीछे की साइड आपको खींचते हुए और जो फैब्रिक बचा था उसको आपको आगे की साइड लाना है। लाने के बाद जहाँ पल्ला सेट किया है उसके नीचे की साइड ले जाकर एक साड़ी पिन से आपको सेट कर देना है, उसको टक कर देना है और फिर नीचे की साइड आपको इस तरह से सेट कर लेना है। फिर मैंने यहाँ पे एक जो है गोल्डन कलर की मेरी मेटल बेल्ट है वो इसके साथ लगा ली है। बेल्ट ज़रूर लगानी है, उसी से इसका लुक आता है। तो इस तरह से ये तो पहला वे था और नीचे से काफ़ी अच्छा फ्लेयर लगता है इसमें। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और जो सेकंड तरीका भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, इसमें आपको क्या करना है कि आपको जो पहले हमने बनाई थी, दो पिनें लगाई थी, उनको पल्ले वाली प्लेटें हैं उनको खोल देना है। और फिर एक प्लेट और मैंने पीछे की साइड थोड़ी बनाई है वेस्ट लाइन पे। फिर उसके बाद जो फैब्रिक बचा है उसको आगे की साइड लाकर और जैसे हम सीधा पल्ला बनाते हैं उस तरीके से फिर से मैंने इसकी साड़ी के पल्लू की प्लेटें बनाई हैं। छोटी छोटी ही बनानी है प्लेटें, आपको बड़ी नहीं बनानी है। और बनाने के बाद मैंने अच्छे से सेट कर लिया। पल्ला आपको ज़्यादा बड़ा नहीं करना है और इस तरह से आगे की साइड आपको कर लेना है। करने के बाद फिर आप एक बार भी और प्लेटें अपनी सेट कर सकते हैं ताकि नीचे वाली प्लेटें दिखे ना। फिर मैंने साड़ी पेंसिल को अटैच कर लिया है। इसके बाद फिर मैंने फिर से बेल्ट लगा ली है और बेल्ट लगाने के बाद इसका जो लुक इस तरीके से आता है। अभी मैंने सर पे नहीं रखा, आप इसे चाहें तो सर पे भी रख सकती हैं। और इस लुक में मैंने इसके साथ जो है गज, गजरा हेयर स्टाइल बना ली है। और इस तरह से आप रख के पीछे चाहें तो एक यू पिन से सिक्योर भी कर सकते हैं। पीछे से इसका लुक काफ़ी अच्छा लगता है। और इस तरीके से आप इसका किसी भी फेस्टिवल पर या शादी में अगर आप सर पे पल्ला रखते हैं तो इसको drape कर सकते हैं इस तरीके से बनारसी साड़ी को। और किसी भी लेहंगे पर बहुत अच्छा लगता है ये वाला लुक। अगर आपके पास लहंगा नहीं है तो साड़ी को ही एज ए लहंगा आप पहन सकते हैं। तो ये थे दोनों वे। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।